का स्वागत है E-Learning with Durgesh पर, जहां पर गेस्ट के रूप में हम आपके बीच पर्यावरण की कुछ महत्वपूर्ण सीरीज लेकर आए हैं, जहां से आपके परीक्षा में बार बार सवाल पूछे जाते हैं। पर्यावरण में भौगोलिक पर्यावरण का जो सेक्शन आता है, जिसमें हम लोगों ने पहले पढ़ा है इसके कई कॉन्सेप्ट, जैसे आप लोगों ने इसके पहले सौरमंडल पढ़ लिया, अक्षांश रेखा, देशांतर रेखा पढ़ लिया। अब एक है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। इस पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है, इसमें जो सबसे अहम टॉपिक है जो आपके परीक्षा में पूछा जाता है वो ये है कि इसके बाद भूकंप और ज्वालामुखी पढ़ना। मतलब आज के टॉपिक में हम लोग को पृथ्वी की आंतरिक संरचना, भूकंप और ज्वालामुखी, मतलब ऐसे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को पढ़ना है जहां से आपकी परीक्षा में बार बार सवाल पूछे जाते हैं। क्योंकि अब की बार एक सीट हमार, इसके तर्ज पर हम लोग आगे बढ़े रहेंगे और आप लोग साथ देंगे, यकीनन सफलता आपके कदमों में जरूर होगी। अब देखिए, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में बहुत तेजी से बात करेंगे और आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। ये निःशुल्क क्लास आप सभी के लिए देश हित में और राष्ट्र हित में है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना तापमान, गुणधर्म, घनत्व के आदि के आधार पर तीन परतों में बांटा जा सकता है। मतलब हमने ये देखा कि जो जो पृथ्वी की गहराई में हम जाते हैं उसके तापमान में वृद्धि होती है, उसके घनत्व में वृद्धि होती है और उसके तापमान, घनत्व और साथ ही साथ उसके जो गुणधर्म है उसमें भी लगातार बदलाव होता है। उसके साथ दाब जो होता है, माने तापक्रम, दाब और घनत्व तीनों में लगातार वृद्धि होती है। और यहाँ से परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। और आगे चलते हैं, ये नोट्स के माध्यम से आपको व्याख्या कर रहे हैं। पृथ्वी की रासायनिक आंतरिक संरचना को सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के श्रेष्ठ महोदय ने बताया किस किस आधार पर इन्होंने तीन भागों में इसे डिवाइड किया। कौन कौन तीन भाग थे? एक था सियाल, सिलिकॉन और एल्युमिनियम। सियाल एक हल्के तत्वों से बना परत है। उसके बाद सीमा, सियाल, सीमा, उसके बाद फिर नीफे, निकिल और फेरस। नीफे माने निकिल और फेरस, जिसे हम ठोस कहते हैं। मतलब पृथ्वी के सबसे जो ठोस है, जिसका घनत्व सबसे ज़्यादा है, वो नीफे का है। माने ज्यों ज्यों हम गहराई की तरफ बढ़ते हैं त्यों त्यों जो डी का मान है वो लगातार क्या होता है, बढ़ता जाता है। माने त्यों त्यों डेंसिटी क्या होती है, बढ़ती जाती है। माने इस प्रकार हमने और आपने देखा कि किस प्रकार से डेंसिटी लगातार बढ़ रही है। और सबसे ऊपरी परत सियाल है, सिलिकॉन एल्युमिनियम की बनी, उसके नीचे सीमा है, सिलिकॉन और मैग्नीशियम की, फिर नीफे, निकेल और फेरस के मिलकर हमारी जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है ये रासायनिक आधार पर हो गया। उसके अलावा सबसे ऊपरी परत को हम क्या कहते हैं, भूपर्पटी या क्रस्ट कहते हैं, जिस पर हम सभी लोग रहते हैं। अब उसके बाद पृथ्वी में ऊर्जा का सबसे मोह का प्रमुख स्रोत ज्वालामुखी, माने पृथ्वी पर जो ऊर्जा आती है उसके बाद वो ज्वालामुखी से आती है। सर्वाधिक भूगर्भिक प्राकृतिक घटनाएं कहाँ घटित होती है? भूपर्पटी में, जहाँ पे हम रहते हैं। माने भूपर्पटी पृथ्वी का सबसे ऊपरी परत, मतलब अगर हम देखें तो ये देखिए, ये हमारा भूपर्पटी है जिसे हम क्रस्ट कहते हैं। उसके नीचे मेंटल, उसके नीचे फिर कोर आता है। देखिए यहाँ पर आपका कोर है, ये आपका मेंटल है, ये आपका क्रस्ट है। ये पृथ्वी की तीन परत है। ये ऊपर क्रस्ट है, ये 0 से 30 किलोमीटर है, ये 0 से 700 किलोमीटर है, ठीक है, सॉरी 0 से 2900 किलोमीटर है, ये 2900 से 6371 किलोमीटर है। इस प्रकार हम लोगों ने पृथ्वी आंतरिक संरचना के बारे में वो टॉपिक पढ़ा जहां से आपके परीक्षा में सवाल आते हैं, ठीक है। जैसे आप इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। जैसे आप हमने देखा ये 0 से लेकर 30 किलोमीटर क्रस्ट होता है और 3000 लेकर 2900 किलोमीटर तक ये क्या होता है, आपका मेंटल होता है। उसके बाद कोर जो होता है ये 2900 से लेकर 6371 किलोमीटर, माने 2900 किलोमीटर से लेकर 6371 किलोमीटर तक है। अर्थात हम ये कह सकते हैं पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो 6371 किलोमीटर है। अब हम चलते हैं इसके और आगे के तथ्य को भी पढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा सब लोग। मतलब हमने देखा मोहो डिसकंटिन्यूटी क्या होती है, गुटनबर्ग क्या होती है, लेमन डिसकंटिन्यूटी क्या होती है। हम लोग आगे इसके बारे में डिस्कस ज़्यादा करेंगे क्योंकि आपकी परीक्षा में इतना ज़्यादा लेवल नहीं आएगा, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पे दे दिया है। अब हमने देखा भूपर्पटी, इसे क्रस्ट या सियाल कहते हैं, इसकी मोटाई 0 से 30 किलोमीटर है। और मेंटल, इसे हम सीमा कहते हैं, ठीक है, इसकी मोटाई 30 से लेकर 2900 किलोमीटर तक है। इसमें भी दो होते हैं, upper mantle lower mantle, upper sial lower sial. अगर अपर मेंटल की बात करें तो 30 से 700 किलोमीटर है, लोअर मेंटल 700 से 2900। कोर की बात करें, क्रोड कहते हैं इसे, निफे कहते हैं, इसकी मोटाई अगर देखा जाए तो 2900 से लेकर 6371 किलोमीटर तक है। कितना है? 2900 से लेकर 6371 किलोमीटर तक है। इस प्रकार हमने पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना था उसको एक बार पढ़ लिया। अब हम और आगे चलते हैं। आगे देखेंगे भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस ऑक्सीजन है। ये रट लीजिएगा, ये एक परीक्षा में प्रश्न आपके सीधा सीधा पूछा जाता है और आप जब प्रश्न सीधा पूछा जाएगा तो गलती भी आपको नहीं करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। पृथ्वी की त्रिज्या कितना हो गई? 6371 किलोमीटर हो गई। व्यास पूछेगा तो गुणे 2 कर देंगे, इसका व्यास निकल जाएगा। ठीक है, अब इसका व्यास निकल गया। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? 5.52 ग्राम प्रति सेमी क्यूब है। ये पृथ्वी का जो औसत घनत्व है। ठीक है, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ से आपकी परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, और कोई मन में अगर सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो जरूर पूछिएगा। हाँ, आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपकी संख्या कम रहेगी, क्योंकि हो सकता है ये आपके आज की आखिरी सीरीज हो, उसके बाद हम लोग MCQ series पढ़ेंगे, आपका जो सिलेबस पूरा खत्म हो जाएगा आज की सीरीज में ही। भूकंप क्या है, आइए इसके बारे में जानते हैं। अच्छा, सबसे कम अगर देखा जाए तो क्या है? शनि का है। सबसे कम किसका है? शनि का है। भूकंप क्या है? एक आकस्मिक एवं विनाशकारी प्राकृतिक आपदा है जो भूपटल पर हलचल पैदा करती है। क्या करती है? ये भूपटल पर हलचल पैदा कर देती है। भूकंप का उद्गम क्या होता है? भूकंप मूल से होता है, जिसे हम फोकस कहते हैं, और सबसे पहले जहां पहुंचता है उसे हम एपिसेंटर कहते हैं, इसे फोकस कहते हैं। ठीक है, भूकंप मूल फोकस होता है। वह स्थान जहां पे भूकंपी तरंगे का अनुभव सबसे पहले किया जाता है उसे हम अधिकेंद्र कहते हैं। ये दोनों प्रश्न अभी हाल ही की परीक्षा में पूछे गए थे और हम चाहते हैं आप लोग ऐसी सीरीज को पढ़े जहां से आपकी परीक्षा में हूबहू प्रश्न आए और आप सिलेक्शन के नजदीक चले। और आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं कि अभी की बार एक सीट हम आप, और ये पृथ्वी की आंतरिक संरचना, ज्वालामुखी, भूकंप, ये दोनों आपके पाठ्यक्रम में है, ये दोनों आपके सिलेबस में है और इसके बाहर भी आपकी परीक्षा में सवाल प्रायः पूछे जाते हैं। तो हम ये चाहेंगे कि एक भी सवाल आपका बाहर से ना हो, उसके लिए चाहे जो भी यथास्थिति हो जाए। हम चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ, क्योंकि अब की बार एक सीट हमार। किसी के मन में कोई डाउट हो, सवाल हो तो पूछ सकता है, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपका सिलेक्शन है। स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा सब लोग, ये नोट्स आप घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं।
अब हमने यहाँ पे देखा, देखिए नोट्स घर बैठे प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप कर लीजिएगा। यह क्लास जौनपुर जनपद से चल रही है, आप सभी के लिए निःशुल्क। देखिए भूकंप के दौरान भूकंप मूल से निकलने वाली जो ऊर्जा होती है उसे किस नाम से जानते हैं, ये आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप लोग इस बात को जान लीजिएगा, इस बात को पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अब की बार एक सेठ हमार, ये कहाँ से प्रत्यास्थ ऊर्जा निकलती है। रिएक्टर पैमाने का आविष्कार किसने किया था? चार्ल्स एफ रिएक्टर 1935 में। जैसे एक रिएक्टर होता है, सिस्मोग्राफ होता है, मर्केली स्केल होता है। हमने देखा है तीन तरह के होते हैं, लेकिन आपके परीक्षा में अगर पूछा जाए तो आप किसका जवाब कैसे देंगे, यह बात मैं आगे बताऊंगा। खासकर जब इसकी एमसीक्यू सीरीज लाएंगे तो हम इसे और अच्छे से बताने का, समझाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए और आगे चलते हैं। इसके बाद स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, अगर आपने नोट्स मंगाया होगा तो आपको मिल गया होगा। ये निःशुल्क क्लास देश हित में राष्ट्रहित में आप सभी के लिए है। ठीक है, भूकंप मापने का रिक्टर स्केल है, मर्क्यूरी स्केल। देखिए भूकंप मापने का जो पैमाना है वो ये दो पैमाना है। इन दोनों पैमाने के बारे में मैंने आपसे बात कर ली और इसके बारे में मैंने आपकी व्याख्या भी कर दी। अब भूकंपी तरंगों का अध्ययन कहलाता है सिस्मोलॉजी। अब देखिए भूकंप मापने का जो यंत्र सिस्मोग्राफ है, इसे भूकंप लेखी कहते हैं। माने भूकंप तरंग नापता है जो सिस्मोग्राफ, और उसका जो तीव्रता मापी जाती है वो किससे मापी जाती है, वो आपके रिक्टर पैमाने से। मर्केली स्केल अब पुराना हो गया, मर्केली स्केल क्या हो गया, अब धीरे धीरे पुराना हो चुका है। अब हम चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ से किसी के मन में कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए और आगे चलते हैं। भुज भूकंप की घटना 26 जनवरी 2021 को घटी थी। ठीक, आगे चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। अगला है आपके सामने, हिंद महासागर में सुनामी घटना होती थी 26 दिसंबर 2004 को, 25 से 26 दिसंबर। अच्छा, एक प्रश्न होता है आपके सवाल परीक्षा में पूछा जाता है, ये जो भुज का भूकंप था, सभी के मन में डाउट आएगा, सभी के मन में सवाल आएगा कि ये भुज का भूकंप क्यों पढ़ते हैं। आगे उसके बारे में हम और आपसे अच्छे से चर्चा करेंगे। सुनामी, महासागरों भूकंपी घटना को हम क्या कहते हैं, सुनामी कहते हैं। माने अगर भूकंप महासागरों में आता है तब उसे किस नाम से जानते हैं, तब हम उसे सुनामी कहते हैं। सुनामी जापानी भाषा शब्द है। अल्लाह का बांध कहाँ पर है, गुजरात में है। यह भी आपके परीक्षा में सवाल पूछा जा चुका है। ठीक है, यह भी सवाल आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है। गुजरात में सुनामी घटना घटी थी 16 जून 1819 को। ठीक, आगे हम लोग ध्यान से देखते हैं। प्लेटों से संबंधित गति को सर्वप्रथम समझा था किसने, वेगनर महोदय ने और हैरी हेस ने 1960 में। प्लेट की जो घटना थी, किसी के मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो पूछ लेगा। हम चाहते हैं कि आप लोग लाइव आएं और पढ़ें तथ्यों। ठीक, अब आते हैं भूकंपीय तरंगों की बात करते हैं। भूकंपीय तरंगे तीन प्रकार की होती हैं, टाइम बना के। भूकंपीय तरंगे देखिए पी वेव्स होता है, इसे प्राथमिक वेव्स कहते हैं। ये पूरी पृथ्वी को अगर देखा जाए 21 मिनट में पार कर जाती है। जिसको क्लियर नहीं दिख रहा है वो 3 डॉट बिंदु पर क्लिक करके वीडियो की क्वालिटी बढ़ा ले, पूरी तरह से आपको HD में दिखाई देगा। इसे ये ठोस द्रव गैस तीनों में गमन कर सकती है। दूसरा आता है अनुप्रस्थ की भांति काम करता है द्वितीयक तरंगे, जिसे हम सेकेंडरी वेव्स कहते हैं। यह केवल ठोस में गति करता है। अगर तृतीय तरंगे होती है एल, सबसे खतरनाक देखा जाए तो एल वेव्स होती है। तरंगे तीन प्रकार की होती हैं जो मूल तरंगे मानी जाती है, ठीक है। दूसरी बात, ये ठोस द्रव गैसों में गमन करती हैं, इनके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। ये ज्यादा खतरनाक होती है। पृथ्वी के केंद्र से होकर जाने वाली तरंग पी है, ये अनुलंबन तरंगे कहलाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सर्वाधिक खतरनाक तरंगे एल लब तरंगे कहते हैं, इसे लैंड वेव्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक। अगला सवाल आपके सामने है, सर्वाधिक भूकंप स्थलीय क्षेत्र कहाँ है? पूर्वी एशिया, जापान, इंडोनेशिया। इसे हम आगे चलकर देखेंगे। परिप्रशांत महासागरीय पेटी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। इसे रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। आगे हम पढ़ाएंगे कि रिंग ऑफ फायर क्या है। अब आते हैं ज्वालामुखी की बात करते हैं। सभी लोग ध्यान से देखेंगे, पृथ्वी के अंदर से धुआं, जलवाष्प, धूलकण, राख आदि बाहर निकलने की घटना ज्वालामुखी कहलाती है। क्या कहलाती है? ज्वालामुखी कहलाती है। ज्वालामुखी के प्रकार सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी, शांत ज्वालामुखी को मृत ज्वालामुखी। मतलब ज्वालामुखी तीन प्रकार। एक सक्रिय ज्वालामुखी माने ऐसा ज्वालामुखी जहां से एक बार लावा का उद्गार होने के बाद सतत निरंतर रूप से अगर लावा निकलता रहता है तब उसे हम सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। लेकिन एक बार ज्वालामुखी उद्गार होने के बाद कुछ दिन के लिए उसका मुख बंद हो जाए, फिर कुछ दिनों के बाद अचानक से लावा का उद्गार होने लगे, ऐसे को हम सुसुप्त या प्रसुप्त ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं। तीसरा होता है शांत ज्वालामुखी, माने एक बार उद्गार होने के बाद वह दोबारा वहां से उद्गार नहीं होता, उसे हम शांत या मृत ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। आइए इसके बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ते हैं। पहले तो जानते हैं सक्रिय ज्वालामुखी क्या है। इस प्रकार की ज्वालामुखी से हमेशा उद्गार होता रहता है लावा का। एटना का ज्वालामुखी इटली में, मोस्ट इंपॉर्टेंट परीक्षा वाले सवाल है। यार आप लोग इतनी संख्या कम है, क्या हुआ, पढ़ाने में कोई कमी है क्या? स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी इटली। भारत की एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सी है? बैरन ज्वालामुखी। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में जाएंगे और कमेंट करके इस प्रश्न को याद रखेंगे। उसे कहते हैं बैरन ज्वालामुखी। अगला सवाल आपके सामने है, मैग्मा। पृथ्वी के अंदर जो तरल पदार्थ होता है उसे हम मैग्मा कहते हैं। लेकिन जब ये ऊपर बाहर निकल जाता है, इसमें अशुद्धियां मिल जाती हैं, तब हम इसे लावा के नाम से जानते हैं। लावा पृथ्वी से बाहर का तरल पदार्थ है जिसमें अशुद्धियां मिली होती हैं, ठीक है। आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो पूछिएगा फटाफट कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। सभी लोग, यार इतनी कम संख्या आप लोग की कहाँ रहती है यार। क्रेटर, ज्वालामुखी जो कीपाकार मुंह होता है इसे हम क्या कहते हैं? क्रेटर के नाम से जानते हैं। सिलेंडर, लावा के छोटे छोटे टुकड़े को हम क्या कहते हैं? सिलेंडर कहते हैं। और आगे देखते हैं, मैं थोड़ा शॉर्टकट में पढ़ा रहा हूँ। विश्व की सबसे सक्रिय ज्वालामुखी क्या है? ज्वालामुखी का चित्र आपके सामने दिखा गया है। किलायू हवाई द्वीप यूएसए में है।
विश्व की सबसे विस्तृत ज्वालामुखी क्या है? मोना लोआ, यह हवाई द्वीप पर है। विश्व की सबसे ऊंची ज्वालामुखी पर्वत कौन सी? विश्व की सबसे ऊंची ज्वालामुखी पर्वत कोटापैक्सी इक्वाडोर में। इसकी ऊंचाई कितनी है? कमेंट सेक्शन में जाइएगा, कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन बाद में कराएंगे, पहले हम सीरीज पढ़ लीजिए, फिर हम इसकी क्वेश्चन सीरीज 1-2 दिन के बाद से शुरू कर देंगे। अगला सवाल, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ स्ट्राम्बोली या लिपारी द्वीप को कहते हैं। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ स्ट्राम्बोली लिपारी द्वीप को कहा जाता है। प्रसुप्त या सुसुप्त ज्वालामुखी एक ऐसा ज्वालामुखी है जिसमें कुछ समय से विस्फोट नहीं होता है, लेकिन निकट भविष्य में विस्फोट की संभावना ज्यादा होती है। जैसे फ्यूजियामा जापान में है, विसुवियस इटली में है, क्राकाटोवा सोंडा जलडमरू, नारकोडम अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। सक्रिय ज्वालामुखी भारत का क्या है? कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिएगा कि भारत का सक्रिय ज्वालामुखी क्या है? बैरन द्वीप है। कौन सा द्वीप है? बैरन द्वीप है, ठीक, रट लीजिएगा। अब आते हैं शांत ज्वालामुखी की तरफ बढ़ते हैं। इसे मृत ज्वालामुखी भी कहा जाता है। इसे देवबंद या कोह अहमद सुल्तान ईरान में है, पोपा म्यांमार में है, किलिमंजारो तंजानिया अफ्रीका में है। मतलब यहाँ पे हम लोगों ने एक बात तो सीख लिया, ठीक है, हम लोगों ने एक बात तो सीख लिया। जितने इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग ध्यान से इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ताकि यहाँ से आपकी परीक्षा में कोई भी सवाल गलत ना होने पाए। यहाँ से एक बात हमेशा आपको याद रखना है, किलिमंजारो ये तंजानिया अफ्रीका में हो गया, माने एक बार लावा का उद्गार होने के बाद इसका मुख बंद हो जाता है। बहुत काफ़ी डीप में मैं पढ़ा सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मैं आपका समय ज़्यादा लूँ, क्योंकि आपके सिलेबस के आधार पर जितनी टॉपिक आ रही है मैं उतना पढ़ा दे रहा हूँ। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ज्वालामुखी की संख्या 0 है, माने एक ऐसा महाद्वीप है जहाँ पर एक भी ज्वालामुखी का उद्गार नहीं है। काली मिट्टी का निर्माण होता है लावा से। मोस्ट इंपॉर्टेंट, काली मिट्टी जो बनती है वो लावा से बनती है। ज्वालामुखी क्या कहा जाता है? प्रशांत महासागर का वलय क्षेत्र कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहते हैं? प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है? कमेंट सेक्शन में जाइएगा और कमेंट करके बताइएगा। अगला है आपके सामने प्रमुख चक्रवात, जहां से आपके परीक्षा में सवाल आते हैं, आप लोग इसको याद रखिएगा। मैं यहाँ से एक प्रश्न करा दे रहा हूँ। देखिए, ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। ये सभी class E-Learning With Durgesh पे मैं एज ए गेस्ट के रूप में पढ़ाता हूँ। मैं अपने बचे हुए समय से व्यर्थ गंवाने से अच्छा है कि किसी के ज्ञान में बढ़ोतरी कर दी जाए, और आप घर बैठे क्लास नोट्स के लिए E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अब ध्यान दीजिएगा आप लोग, प्रशांत प्रकृति का सुरक्षा वाल्व क्या कहते हैं? ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। आप लोग वीडियो शेयर नहीं कर रहे, इसलिए आज की सीरीज यहाँ पे समाप्त हो जाएगी। उसके बाद हम एक नई सीरीज का आगाज करेंगे, उसके लिए हम आपको अलग से समय बताएंगे, ठीक है, क्योंकि आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। हरिकेन अमेरिका की कैरिबियाई सागर में, मैक्सिको की खाड़ी में जो चक्रवात होती है, इसमें ध्यान दीजिएगा, जैसे ये चक्रवात होगी तो चक्रवात में दो बातें होती है। मैं यहाँ पे पहले चक्रवात समझा दूं। बीच में जो होता है एलपी होता है, माने एलपी लो प्रेशर, और बाहर क्या होता है हाई प्रेशर या एचपी होता है। हवा क्या होती है, देख रहे हैं, बाहर से अंदर की तरफ जाती है, ठीक है, बाहर से अंदर की तरफ हवा जाती है, उसे हम क्या कहते हैं? चक्रवात कहते हैं। माने बीच में निम्न वायुदाब होती है, जिसे हम चक्रवात की आंख या चक्रवात की चक्षु कहते हैं। और ध्यान रहे उत्तरी गोलार्ध में, अगर हम उत्तरी गोलार्ध में बात करें नॉर्थन हेमिस्फीयर में, तो कैसे ये एंटी क्लॉकवाइज चलता है, कैसे एंटी क्लॉकवाइज चलता है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में ये क्लॉकवाइज चलता है। ये बातें याद रखिएगा, ये परीक्षा में पूछता जाता है। चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में कैसा चलता है? एंटी क्लॉकवाइज चलता है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में ये क्लॉक, मतलब ये सारे कॉन्सेप्ट आपके एक ही जगह मिल जाएंगे जो आपके सिलेबस में है, जो आपके पाठ्यक्रम में है, और बाहर सबको कुछ पढ़ना ही नहीं है। और कोई भी मार्केट की एक ऐसी एकल किताब नहीं है जहाँ पे संपूर्ण मिल जाए। और आशीष सर सहायक अध्यापक ने इस तथ्य को, पूरा मैटर को तैयार किया आप सभी के लिए। ठीक है, अभी आपको अपडेटेड भी नोट्स मिलना शुरू हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, टार्नेडो ये दक्षिण पूर्वी अमेरिका में इसे कहते हैं। दूसरी विली विली ये ऑस्ट्रेलिया और मेडागास्कर में है। टाइफून कहाँ कहते हैं? चीन, फिलीपींस और जापान में कहते हैं। साइक्लोन हिंद महासागर में। तितली तूफान भारत में आया था, उड़ीसा में। ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, ये परीक्षा वाले टॉपिक थे, परीक्षा वाले कॉन्सेप्ट थे। अगर इससे बेहतर कोई पर्यावरण पूरे यूट्यूब पर पढ़ा दे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। और आप सभी एक रेस के घोड़े और आपकी रेस आपके सिलेक्शन से है। तो अभी सभी साथियों से मेरा निवेदन है कि इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाइएगा, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। और आप सब हमेशा एक से एक रेस के घोड़े रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद है सभी का। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करेगा। इसकी पीडीएफ कहां से मिलेगी? प्ले स्टोर पर जाएगा, E-Learning with Durgesh का ऐप डाउनलोड करेगा, वहां से मिल जाएगी। और अगर आपने क्लास लिया होगा तो वहां पे भी मिल जाएगी, और नहीं तो घर बैठे संपूर्ण नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, जो पीडीएफ से लाख दर्जे आपके लिए बेहतर होगा। पूरी प्रिंटेड मटेरियल आपको E-Learning with Durgesh home delivery आपको दे रहा है। दूसरी बात, सिलेक्शन सबसे महत्वपूर्ण होता है। कोई भी किताब खरीदिएगा लेकिन E-Learning with Durgesh के नोट्स एक बार जरूर पढ़िएगा। किताबों से आपको हमेशा एक बेहतर चीजें, दिशा निर्देश जरूर मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बाय बाय। डेली क्लास में टाइम से रहिएगा, अलार्म लगा के रखिएगा। Thank you.